हिलो दोस्तों आज हम सेखने वाले हैं बीटा अप में वीडियो फोटो को कैसे आइड किया जाता है तो चलिए फिर वीडियो की शुरुवात करते हैं तो सबसे पहले हमें बीटा अप को आपन करना है आपन करने के बाद बाद new project पर किलिक करना क्लिक करने के बाद आपको तीन आपसन देखने को मिलेगा पहला आपसन है आल का दूसरा है वीडियो का और तीसरा है फोटो का तो जैसे मुझे सबसे पहले हमें वीडियो को लेना है तो वीडियो को क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद आपकी गालेरी खुल जाएगी आप यहाँ से कोई सीभी वीडियो ले सकते हैं जैसे कि मुझे एक वीडियो लेना है जैसे मुझे ये वीडियो लेना है तो वीडियो लेने के बाद एक arrow का आपसन दिखाई देगा वहां में क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद कुछ यह processing करने के बाद यह अब timeline में आ जाएगा तो जैसे कि यह तो हो गया मतलब video को कैसे आड़ किया जाता है अब जैसे मुझे कि मुझे photo लेना है तो photo लेने के लिए एक plus का option दिखाई देगा plus के icon पर click करना है तो यहाँ से आप image पर click करना है image पर click करने के बाद आप यहाँ से कोई सी भी photo ले सकते हैं जैसे कि मुझे यह photo लेना है यह लेना है यह लेना है पोटो लेने गबाद Airo के इनी निसान पर क्लिक करना है क्लिक करने गबाद ये आ गया मैं वीडियो ले लिया और फोटो ले लिया तो यहां से आप इडिट कर सकते हैं तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें एक प्यारा सा कमेंट करें और इडिटिंग हम से सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभार